असलाम अलेकुम एंड वेल्टम बेक टो माई चैनल जैजनेम ओफिशिल विल्लॉग्स इतनी शदीद कर्मी शायद मैंने बहुत अर्से बाद देखी है और इसलिए मेरा आचल कोई काम करने को दिल भी नहीं करता और ना चाहते हुए भी मैं आजकल बहुत दा लेजी हूँ आप लोग बताएए आप लोग के एरिया में कितना टंपरेचर चल रहा है और आप लोग इस गर्मी में कैसे सर्वाइब कर रहे हैं एक सर्वाइबल टेप इंदेश शदीद गर्मी जो मैं आपको दे सकती हूँ देट इस कि आप दिन में 20-25 ग्लास पानी लाज़ें पियें तो स्टे हाइडरेटेट एंड इससे हाप की स्किन भी ग्लोई रहेगी थोड़ा मुश्किल तो है बट जरूरी है तो थोड़ी बहुत जो भी लास्ट वीक में में रूटीन रही है लेजी रूटीन आइमर्स से वो शेयर करने के साथ साथ आज हम करेंगे दिल की बात इसकी जो दिल की बात है उसको लेके मैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हूँ मुझे मेरी व्यूर्स काफ़ी टाइम से इस टॉपिक पर सुनना चाह रहे थे I was trying to avoid it for reasons बैट पर सोचा कि दिल की बात है तो के देनी चाहिए और अपना experience और अपना point of view शेयर कहना चाहिए श्याद मेरी दिल की बात और उसे related मेरी experiences किसी के लिए helpful हो सकें आप लोग भी अपने point of views दरूर comment box में शेयर कीजएगा और अगर अपी तक आप लोगों ने में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा तो चलें स्टार्ट करते हैं दिल की बात मैं बात करूंगी toxic in-laws और हम in-laws को कैसे tackle करें इस topic पर बात ना करनें की एक reason ये थी कि मैं इस topic पर बात करूं तो तो आप नहीं लोग जो मुझे जानते हैं उनकी messages से मेरा whatsapp या comment box भराओ कि बीबी आप तो in-laws या joint family के साथ रही ही नहीं और नहीं रह रही हैं तो आप इस बारे में कैसे बात कर सकती है लेकिन मैं आप लोगों से अपना experience और उसकी base पर जो कुछ मैंने लांग किया वो share करूंगी ताकि मेरी वो बैने जो newly merit है या जिनकी शादियां होने वाली है या में भी कुछ seniors जो बहुत कुछ प्यार कर रही हो उनको थोड़ी बहुत help मिल सके और मेरा ये वीडियो बिनाने का मकसद in-laws को बुरा बला कहना या इन-laws के रिलेशिन को toxic proof करना बिलकुल नहीं And yes, I have not experienced living in joint family alhamdulillah और आज इस बाते में जितना में शुकर अदाग करूं वो कम है Because मुझे ऐसा फील होता है कि हैं फाइबर्स एवर भी part of joint family I mean मेरे इल्नॉस के joint family तो शायद आज मेरा और जी का relation खतम हो चुका होता Because मेरी शादी एक emotionally weak इंसाम से होई थी जो कि साथ चुमंदर पार बैटा बस अपनी family के एक-एक फर्द के बारे में सूचता रहता था चाहिए उस फर्द को ये याद भी ना हो कि उसका कोई लगता नोकरी के लिए परदेश कारता है और जी की इस nature का idea मुझे बहुत starting में हो गया था But I never try to manipulate कि मैं अपने husband की माबाप से उनका बेता शीन लो या बेंट-बाईयों से उनका भाई दूर कर दो जबकि मुझे बहुत ही स्टार्ट में ये idea भी हो गया था कि some relations are trying to manipulate against our relationship यहां मैं कोई अपना सुसाल नामा सोना कि अपने सुसाल कुछ जालिम हो खुदको मिजलोम सावत नहीं तरना चारी But yes, I don't know how मैंने बहुत सी जाती और बहुत से बातें खमोशी और सबसे बरदाश की इसा कि मैंने पहले बताया कि जी शादी से पहले ही सौरी अरेबिया में जॉब करते थे और उन्होंने उन्चे शादी के त्वी मंस के बाद ही बुला लिया था In those three months, I stayed at my parents' home And I think यह मेरे parents का best रस्यान था Parents को यह सोचना चाहिए कि बेटी कोई बोच नहीं है जो आपने अपने सर से उतार की बस किसी की घर पीजना है Islam में शादी और निकाह की बॉन्ट का जो concept and purpose है वो बतकिस्मती से हमारे society में totally change हो गया है हम बहू लाते हैं कि घर समा लेगी और अगर पड़ी लिखी है तो साथ जौब करके पूरा खांदान पा लेगी और अगर पहले साल में बच्चा नहीं हुआ तो सास नहीं के साथ साथ जठानियों की जुबान भी कोल नहीं रोक सकता जरूरी नहीं कि जब हम in-laws की toxicity की बात करें टागेट सा टिपिकल इस्यूस के सारे काम क्या बोच बहुँ पर डाल दिया या बहु कुछ और से मार पेट या पर देवाने चितानी की कामों या घर की चीज़ों पर लड़ाई यह जिसे शाय जॉइंट फैमिल में फेस करनी पड़ती हूँ I think आजकल it's very rare Social media और drama industry ने आजकल इतनी awareness लों को दे दी है कि इस तरीके से आप दूसरी को destroy कर सकते हैं और किस तरीके से आप दूसरी का mental piece spoil कर सकते हैं और आजकल manipulation की थो जो है वो बंवों को या भादियों को या दवरानी जठानी को टाइट किया जाता है And I became victim of this manipulation as well और इन-लॉस की जो issues मैंने faced की हैं Believe me I faced those issues staying abroad along with my husband Now I realized कि उस सब में मेरी भी कुछ गलतियां थी और मेरी सबसे बड़ी गलती ये थी कि मुझे ये accept करना चाहिए था कि मेरी जो नान्द है वो मेरे husband की बेहन है ना के मेरी तो मुझे उसके साथ एक boundary set करनी चाहिए थी और अगर मेरे husband की मा या भाई या कोई बे relation है तो dad doesn't connect to me वो मेरा relation नहीं है वो मेरे husband की बज़ा से ही मेरा बनाए and most important कि जो रिष्टे अल्ला ने में की बनाए वो मैं खुद कैसे बनाऊ जब तीन में देवर जीट के रिष्टे ना महरम है तो मैं उन्हें उस जगा पे कैसे रख सकती हूँ जहां मैं अपने सगी भाई को रखती हूँ पेहनों सबसे पहले तो जब आप शादी होके जाएं तो ये कभी मत कोशिश करें कि आपकी सास आपकी मा बन जाएगी आपकी नंद आपकी सगी बेहनों की तरह बन जाएगी पेवर है तो वो आपका सगे भाई की तरह होगा You have to accept and understand कि आप एक new family का part बने जा रहे है उनसे आप अपने सगी कोई के रिष्टों वाली expectations नहीं रख सकते और नहीं रखती चाहिए Even अगर आपको अदन है तो आपका relation अपनी भावी के साथ भी तभी अच्छा रहेगा जब आप ये accept कर लेंगी कि वो आपकी भावी है आपके सगी भाई की वाई ना कि आपकी सगी बेन अच्छा आप मैं आपको इसकी छोटी सी logic समझाती हूँ कि आपकी जो अपनी सगी माँ है वो आपको डांट ले आपको बुरा वेला केलेंगी तो आपकी दिल से वो बात फॉरा निकल जाएगी जैसे ही आपकी माँ आपको प्यार से बुलाएंगी आपकी सगी बेन आपके साथ लड़ाई के बाद वो बात दिल में नहीं रखेगी और नहीं वो आपकी भाणजी को बताएगी कि तुम्हारी खाला ने मिरे साथ वला टाइम ये किया था हाँ, अगर आप खोपो हैं तो शायद आपकी भावी अपनी बेती को कोई ऐसा किससा जरूर सनाए इसमें वो विक्टम प्रूफ हो सके तो accept the relations as they are and don't over expect हर रिष्टे में अपना best जरूर दे but don't compromise on your self-respect don't try to prove yourself good don't try to explain आपको जरूरत नहीं है कि आप किसी भी रिष्टे में खुद को sincere and pure थाबित करे अगला अगर दिमाग रखता होगा तो वो कुछ समझ जाएगा second most important point is कि try to say no and tell others कि उनकी limit क्या है इसको आप ये भी कह सकते है कि maintain healthy distance किसी को भी ये इजाज़त ना दें कि वो आपके सब्पे सवार हो जाए और अगर आपको कुछ बुरा लग रहा है तो आप अगले को मना ना करें उस काम से और उसको एक अच्छा जिस्टर ये स्माइल तो दे दें लेकिन उस काम या एक्ट से आप खुद अंदर ही अंदर कुड़ते रहें और अपना mental peace spoil करें इससे बहुत बेटर है कि अच्छे तरीके से अगले बने को बता दे कि it's beyond your limits इसकी बहुत से एक्जेंपल्स हैं जैसे in the very start मेरी जिस्टर इन लॉग का की काम था कि वो डेली मेरी वाट डॉप कोलती थी और इसमें से मेरी पर्फ्यॉम यूस कहती थी जी ने अगर कोई चोक्रेट्स या जूस बगएरा रखा होता था तो वो आके डेली निकाल लेती थी तो मुझे वो चीज अच्छी नहीं लगती थी बिकॉज मेरी अलमारी है तो अबिसली मेरी प्राइवसी तो होगी बच मैं कभी नहीं कह पाई फिर एक बार जब मैंने इन लॉज को विजट किया तो मेरी जिठानी बकाईता मुझे इस बात पर नराज हुई कि तुम्हारी अलमारी में तो तुम्हारा कोई कप्ड़ ही नी पढ़े हुए थै मैंने कहीं जाना था तो सूचा कि तुम्हारा कोई ड्रिस पहें जाओ तो add that point मैंने उनको उनकी बाउंडरी पता दे विड्यू रिस्पेक्ट कि भावी मुझे अपने कपड़े शुय करना पसंद नहीं है इससे पहले कि in future उस बात पे कोई मसला होता I thought कि it's better to say no Yes, उस टाइम तक मुझे no बोलना आ गया था But उस learning to say no के process में मैंने बहुत थोड़े टाइम में लॉस के साथ ना रहते हुए भी बहुत कुछ face कर लिया था अच्छा एक और important point और एक mistake जो लड़कियां अकसर करती है मैंने भी वो की वो यह कि अगर आप में इतना करश नहीं कि आप no कह सके और आप वो काम ना चाहते हुए भी कर लेते हैं या कोई हैसी बात जो आपको बुरी लगी है और आप उस पर कोई react नहीं करते To prove yourself to it या आप किसी भी वज़ा से कोई भी negativity जो आपके mind और nature के against है या बटडाश से बाहर है आपको बटडाश तो कर लेते हैं doubt any reaction बट उस negativity वो जो भी हो किसी की कोई बात हो जो आपको बुरी लगी हो या कोई काम जो आपने अपनी मज़ी के खिलाफ कर लिया हो लेकिन उसका जो भी reaction है वो आप निकाले अपने husband के सामने टाए शादी के कुछ मंस में तो मैंने जी को अपना पंचिक बेक समझ लिया था मुझे लगता था कि सुस्टाल की किसी भी बात पर रियक्ट ना करके मैं एक अच्छी बहो और भावी बन जाओंगी और शायद इस से मुझे जी से भी एक अच्छी बीवी होने का मैटल मिल जाए एस मैंने स्टार्टिंग में बताया कि जी परदेश स्टार्टिंग की वज़ा से कुछ ज़्यादा ही फैमिली और येंटेट थे और मेरी इस फेकनेस का मेरे इनलॉस को अंदाजा हो गया था और शायद ही उन्होंने कोई ऐसी कसर छोड़ी हो कि जिससे मैं और जी अलग ना हो जाए फ़र अपने क्या ही उस टेटेल में जाऊँ अपरेरेंटली तो मैं अपने अजबंड के साथ अलग रही थी लेकिन हर वोकित फॉन पे मेरी शिकायते में अगर कॉल नहीं मिली तो मतलब मैंने ब्लॉग करτεια होगा जबके मैं खुद जी को कॉल मिला मिला के लिटी थी कि अपनी फाइमली से बात कर ले वेकोज मेरी अपनी फाइमली से दिन में 2-3 बर बात होती थी और ऐसा नहीं है कि मैं अप्री सिस्टर इन लॉय या मदा इन लॉय से बात नहीं कहती थी बट वहां से यादो शिकाइटों का अंबार होता शिकाइटें भी उन बातों पे जो मैंने की ही नहीं प्रानी चिठानी की मन करते अजामात जिन से मेरे साल में कोई चार से पांच बार ही मिलना होता और अगर कभी शिकाइटों से फुरसत मिल जाती तो फर्माईश ने तयार होती है अब अगर आप किसी चोटी मोटी चीज़ की भी पर्माईश करो तो बंदा बाखुशी बूरी कर दे बेहन पायों कभी हक होता है एक दूसरे पेट लेकिन उनको तो बचों के लिए फॉन और लैप्टॉप चाहिए होते थे या फिर गोल्ट फिर मैंने कभी इस देने दिलाने के माम में बें इंटरफेर नहीं किया था बच आय तिंग एक पीवी का हक होता है कि उसे पता हूँ कि उसका शौर मापाप के इलावा किसी को क्या दे रहा है लेकिन उस सब के लिए आपका अपने हस्बेंड के साथ एक स्ट्रॉंग बॉर्ण डेवेलप करना जरूरी होता है ना कि आप उसे अपना पंचिंग बैग समझें और सारे सुस्वाल की फ्रेस्टेशन उस पे निकाले क्योंकि वो उसके रिष्टे हैं तो उन्होंने आगर आपके साथ जात्ती की है तो वो कसूर बार है नहीं भाई वसूर आपका है आपको एक बॉर्डर लाइन सेट करनी है डे वन से आपको यह सीखना है कि आपकी अपनी लिमेट क्या है जो बाता परदाश नहीं कर सकती उस पे इंकाल करना सीखे डिस्क्लेमर मैं यहां पर कोई बत्तमीजी करना नहीं सिका रही बड़ यह कि आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को और अपनी बांग्रीज को मेंट्रेन रखें और जब आपके लॉस को यह पता हो ना कि आप अपनी शोगर को पंच्रिंग बैग बनाया हुआ है तो यकीन करें ऐसे ऐसे इसे इस करियेट करते हैं जस्तों क्रेट अमेस बेट्रीम इस क्या हुआ कि मेरी मदाएं लो अल्ला उनकी बख्शुष करें आप वो इस दुनिया में नहीं है अच्छा जी उनकी कॉल आती है जी को कि मैंने चुछ जेट हैं उनकी सबसे बड़ी बेटी को रो रो के बुरा हाल हो गया है उसको तो पुखाल चड़ गया है इतना सद्मा उसने ले लिया है क्योंकि उसने मुझे फेस्बुक पे फ्रेंड रिक्वेस्ट पेज़ी थी जो कि मैंने एक्सेप्ट में की और इस बात से पहले तक बहुत से ऐसे चोटे-चोटे एशोस हो चुके थे जिनसे जी को भी यह समझ आ गी थी कि आखिर ही हो क्या रहा ह उस बात पे हमने कोई खास रेक्व नहीं किया और नहीं मैंने यह जी ने अपनी मदाएं लौकों को जवाब दिया बात ऐसी थी कि मेरी समझ से बायर थी और बरदाश से भी पच्छ मैंने बात में जी को आराम से बोला कि मुझे यह बताएं आपकी पिचारी मदर को यह भी क्रियेट किया गया कि बाई पता नहीं कौन सी मुखबत जायर की थी उनकी पोती ने जिसका बाउने जवाब नहीं दिया तो जाहिर है वो पेटे से शिकायत तो करेंगी पर मेरी रेक्ट ना कहने की एक वज़ा यह भी थी कि जी को भी समझ आ चुकी थी कि यह गलत है भाई मेरी मजी मेरी फेस्बुक मेरा सोशल मीडिया I am not bound to accept everyone's request obviously मेरी privacy है और मुझे मेरी space मिलनी चाहिए खेर ऐसा नहीं है कि उस टाइम पे जी ने मुझे कुछ कहा कि तुमने क्यों accept नहीं की या कुछ भी लेकिन उनको भी बुरा लगा कि उनके भज़ीजी ने यह जो हरकत की है यह बहुत गलत है सब मेरी मेरी मदाने-in-law भी इनॉसेंट ती एस उनको तो सोशल मीडिया का इतना कुछ आइडिया नहीं था बच उनके सामने जिस तरीकी से प्रिजेंट किया गया उसके एकोडिंग उनका रियक्ट शाहिद नेच्रल था या अगर मैं यू कहूं तो ज़दा परफेक्ट होगा कि मेरे-in-laws ने मेरी मदा-in-law को मुहरा बनाके मुझे टार्गिट किया और ये एक बार नहीं ये बार-बार हुआ इस बात की समझ भी मुझे आ चुकी थी और अलहम्दुरेला मैंने कभी भी अपनी मदा-in-law के साथ मिस्पेव नहीं किया पर नहीं उनकी शिकायतों पर रेक्ट किया At that time I and Z both realized कि ये जो कॉल्स पाकिस्तान से आती है इनका actually में मकसद क्या है आतीकि स्टार्टिंग के एस में आप इतना मेचोर नहीं होते हो Especially जब आप लाट प्यार में पले हो और आपने इस किसम की Conspiracy's face ना की हो ये सारी स्टोरी शेयर करने का मकसद सरफ ये है कि try to maintain a positive bond with your spouse उसे अपना punching bag कभी ना बनाए बलकि उसे अपना वो friend बनाएं जिससे आप प्यार से हर बात शेयर कर सकें कुछ भी हो जाए आपने अपने husband को blame नहीं करना ना ही उसे ये force करेंगे वो शादी के पहले ही साल में अपने बेंपाईों के किलाफ खड़ा हो जाए In my case, it was Zee who realized के यार उस जगा पे मेरी wife के साथ गलत हो रहा है बच बेंग एमोशनली वीक या पिर कहलें कि वो शादी से पहले पर देश काट रहे थे तो जो भी घर के हालात उनको सुनाए जाते थे About a typical family dispute तो उसकी वज़र से वो उस सब का पार्ट नहीं बना जाते थे Standing in favor of his partner बटे सारे स्टूशन में जो ही काम मैंने किया वो यह था कि मैंने जी को punching bag बनाना छोड़ दिया पर हर छोटी छोटी बात पर शिकायत करकी अपना illusion कर आप नहीं किया Honestly मैंने खामोशी क्यार कर ली और फिर वकत पलटा जी को खुद realize हुआ कि who is wrong वो toxic in-laws रिष्टे जिन्होंने मुझे challenge किया था कि उनका भाई मुझे छोड़ देगा बच उन्हें नहीं जी उनसे अलग हुए उनकी अपनी वचा से because they asked them to choose between me and them और इस सब में मैंने अपना best देने की कोशिश की मैंने कभी भी कोशिश नहीं की कि मैं कता तालुकी करूँ बहनों से मिलने उनके क्या चानी के लिए जी को मैं फोस करती रही because मैं ही सूचती थी कि मैं भी किसी की बहनों तो शायद जो जोज़बात मेरे दिल में अपने भाई के लिए है वो ही जी की बहनों की दिल में भी होंगे but at the end जी रिलाइस that they are not sincere with them बाद ऐसा कोई concept नहीं जिसमें भाई पूरे खानदान की खिदमत करें देखें आपके शोहर की वालदेन की जुमेदारी आप पे नहीं है लेकिन वो आपका इखलाक आपकी तरबियत है जो आपसे उनकी खिदमत या इज़द करवाए इसलाम हमें विजर्गों का इहतराम करने का हुकम तो देता है तो साथ साथ ही इसलाम हमें शरही पर्दा करने का भी हुकम देता है तो आप अपनी बहु या बीबी को जॉइन फैमली में ना मेरा मिश्टों के पीश में रहने पे कैसे मद्बूर कर सकते हैं मैं यह नहीं कह रही कि शादी होते ही शोगर को लो और अलग हो जाओ क्योंकि हमारे सुसाइटी में हर कोई यह अफोर्ड नहीं कर सकता लेकिन जो आपकी बहु या भावी का एक रूम है जो आपकी घर में उसको दिया गया है एक लिस्ट उसमें तो उसकी प्राइवेसी रहनी चाहिए ना कि आप उसकी अलमारी तक में घुश जाएं यहां अपनी जो बातें शेयर किये वह सुनने में तो शायद बहुत माइनर लगें बच तो experience, it's very bitter यह कुछ ऐसे points से जो मैंने share के तो आप टोकिजेद लोग/. यह क्या मक्सद कोई भाशन देना नहीं था और ना ही मैं बकोँ जड़ा टेटेल में अपने bitre experience JE चाहर करना चाहती हूँ पर कुछ पसनल एक्जेम्पल से सिरफ ही संचानी की कोशिश की है कि डे ओन से आप ने चल रहें और अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट और मेंटल पीस पर कंप्रोमाइस करके आपको बेस्ट बहु इंदा फैमिली का बैच कभी नहीं मिलने वाला, बलकि आप जितना ज़दा पेश उस ताइम पर ब्रेक नहीं करना जब आपको पुश किया जा रहा हो और इन माई केस मैंने खुद को एक बास समझाई थी कि में इन सबसे जादा एजुकेटेड और समझदार हूँ, मेरा लेवल इन से हाई है मतलब कि मेरा आप ब्रेंकिंग या मेरी मां की तरभियत इनकी अबियत से बहुत बेतर है, so में इनकी लेवल पे नहीं आ सकती और I let C handle them, although उसमें टाइम लगा और वो एक बहुत टाइरिंग और लॉंग प्रोसेस था, but that is my victory, alhamdulillah I never let C misbehave with his parents because of me, but for his siblings, एक वक्त आ गया के मेरा सबर फतम हुआ, but आज में जिस मुकाम पी हूँ और मेर और जी का relation जिस लेवल पे strong है, उसके पीछे मेरा बहुत सरा patience है, last advice जो मैं parents को करना चाहूंगी, वो यह है कि please अपनी बेटियां रुखसत करते वकत उन्हें के कहना छोड़ दे, कि अब उस घर से तुम्हारा जनाजा ही उटे, जैसे कि मैंने वीडियो के start में बताया कि श पर ये नुकरानी रख लो, my parents decided before शादी कि जी के बगए में सुस्राज में नहीं रहूंगी, because शरियत इस बात के लिए allowed नहीं घर्पी, भी बहुत से cases देखे हैं कि husband मुझ से बाहर साल बात आएगा, बच आपकी बेटी सुस्राज नहीं रहे, चाहे उसे दोगत की रोटी क के लिए पूरे घर की मुलाजमत करनी पड़े, मैं पर काहूंगी कि सास उसर की खिदमत और नंदों की मेमान आवाजी करना is not that कि आप मुलाजमा बन गई, ये आपकी तरबियत है, आपका इखलाक है, but there is no concept of देवर्ज जेट इन इसलाम, so हनुस्टों का आपकी लाइफ मे कोई हग भी नहीं बनता, anyways, यही कैसा topic है कि इससे आप एक session में sum up नहीं दर सकते, मैंने कोशिश की कि आप लोगों से अपने दिल की बात शेयर करूं, और अपने experiences की base पे इस topic पे बात करूं, I hope आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, आप लोग अपने experiences और point of view जो शेयर कीजएगा, अपनी द्वाओं में मुझे याद रखें, इस द्वा के साथ अजाज़त चाहूं की, कि आलत अला हर बेटी का नसीब अच्छा करें, और नेक लोगों से वास्ता डाले, और हर भगों को हिदायत दे, कि वो शोगर को उसके खोन के रिचों से झाले, और हम आले, और हम एम झाले हर बेटी का रहन है, और हर बेटी कि यादूं से वो शोगर को है।